हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Travel Foots नाप लो दुनिया पर। आज हम आपको ले जाने वाले हैं उत्तराखंड में स्थित एक ऐसे नेशनल पार्क में जो जानवरों के लिए फेमस ना होकर अपने फूलों के लिए जाना जाता है। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं फूलों की घाटी के बारे में, जो कि उत्तराखंड के गढ़वाल में स्थित है और यूनेस्को द्वारा सन उन्नीस सौ बयासी में घोषित विश्व धरोहर स्थल नंदा देवी अभ्यारण्य, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान का एक पार्ट भी है। दोस्तों, आप यहाँ पर कैसे आए, कहाँ रुके, यात्रा में कुल कितना खर्च आता है, साथ ही यहाँ पर पहुँचने के लिए ghangaria बेस कैंप कैसे पहुँचेंगे आप, या ghangaria से कितना ट्रैक आपको करना पड़ेगा, वो और भी बहुत कुछ। दोस्तों, बस आप हमारे साथ बने रहें और देखें हमारा ये छोटा सा पूरा वीडियो। दोस्तों, उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित फूलों की घाटी पर्यटकों के लिए इस वर्ष 1 जून 2022 से खोल दी जाएगी। समुद्र तल से लगभग 3600 मीटर की ऊंचाई पर स्थित इस विश्व प्रसिद्ध घाटी में आपको दुर्लभ एवं आकर्षक फूलों की 600 से अधिक प्रजातियाँ देखने को मिलेंगी। ये घाटी ट्रैकिंग में रुचि रखने वालों के लिए भी बहुत ही आकर्षण का केंद्र है और अगर आप यहाँ प्राकृतिक सुंदरता देखने के लिए आ रहे हैं तो फिर ये आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट जगह है। चलिए दोस्तों, अब सबसे पहले बात करते हैं कि घाटी को एक्सप्लोर करने के लिए कौन सा सीजन बेस्ट रहेगा। दोस्तों, अगर आप फूलों को फुल ब्लूम पर, पर या कहें कि आप घाटी को बिल्कुल फूलों से हरा भरा देखना चाहते हैं तो जुलाई से सितंबर का समय आपके लिए बिल्कुल बेस्ट है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप यहाँ कैसे पहुँच सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम ट्रेन की। तो यहाँ आने के लिए आप उत्तराखंड में स्थित haridwar, ऋषिकेश या रेल, देहरादून रेलवे स्टेशन में से किसी भी रेलवे स्टेशन पहुँच सकते हैं, लेकिन भारत के सभी प्रदेशों से ज़्यादातर ट्रेनें देहरादून या haridwar ही आती हैं। आपको बता दें कि फूलों की घाटी पहुँचने के लिए इन तीनों स्टेशन से आपको वाया रोड, टैक्सी या बस से उत्तराखंड के govindghat पहुँचना होगा, जो कि बद्रीनाथ से करीबन 25 किलोमीटर पहले पड़ता है। दोस्तों, बसों व टैक्सी के बारे में हम आगे विस्तार से बताने वाले हैं। दोस्तों, अगर बात करें दूरी की तो देहरादून रेलवे स्टेशन से govindghat की दूरी 303 किलोमीटर है। haridwar रेलवे स्टेशन से govindghat की दूरी करीबन 290 किलोमीटर है, जबकि ऋषिकेश से govindghat की दूरी करीबन 268 किलोमीटर है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं हवाई मार्ग की। तो आपको बता दें जो इसका सबसे नज़दीकी हवाई अड्डा है वो जॉली ग्रांट हवाई अड्डा है, जो कि आप सभी को पता है कि वो देहरादून में स्थित है। यहाँ पहुंचकर भी आपको वाया रोड, टैक्सी या बस से ही उत्तराखंड के govindghat पहुँचना होगा। और अगर आप अपने निजी वाहन से आ रहे हैं तो भी आपको haridwar, ऋषिकेश होते हुए govindghat ही पहुँचना होगा। दोस्तों, govindghat से आगे का सफर आप अपने निजी वाहन से नहीं कर सकते हैं। govindghat में आपको अपनी गाड़ी पार्क करनी होगी और फिर उसके आगे आपको यूनियन की शेयरिंग टैक्सी से पुलना गांव तक जाना होगा, जो कि करीबन वहां से 4 किलोमीटर की दूरी पर है। जिसका किराया की अगर बात करें तो दोस्तों करीबन प्रति व्यक्ति यहाँ 50 रुपए लगते हैं, क्योंकि इसमें सूमो वगैरह होती हैं और करीबन आठ सवारी, 8 से 10 सवारी बैठती हैं। अगर आप पूरी टैक्सी बुक करते हैं तो 400 रुपए में पूरी टैक्सी पुलना तक के लिए बुक हो जाती है।
दोस्तों, अगर फिर पुलना से आगे जो आपको पैदल ट्रैक करके करीबन 11 किलोमीटर ghangaria बेस कैंप पहुंचना होता है, जिसके बारे में आगे विस्तार से बताने वाले हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप haridwar, ऋषिकेश, देहरादून रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट पहुंचकर आप आगे का सफर कैसे करेंगे। दोस्तों, बात करें बसों की तो आपको बसें haridwar रेलवे स्टेशन से बाहर निकलते ही सरकारी बस अड्डे से आगे बढ़ने पर आपको दाहिनी तरफ प्राइवेट बसें लगी हुई मिल जाएंगी। दोस्तों, ये बसें सुबह 4 से 7 बजे के बीच में मिलती हैं। मेरी राय में तो आप सुबह 4 से 5 के बीच वाली बस पकड़कर वहां से निकल लें, क्योंकि ये सफर करीबन 9 से 10 घंटे का होता है और जल्दी govindghat पहुंचकर आप आसानी से रूम वगैरह लेकर आराम कर सकते हैं, क्योंकि अगले दिन भी आपको सुबह जल्दी ही govindghat से पुलना और फिर वहां से ट्रैकिंग के लिए निकलना होता है। दोस्तों, बस टिकट आप बस के कंडक्टर से या किसी ट्रैवल एजेंसी या खुद भी ऑनलाइन बुक कर सकते हैं, जिसका किराया 500 से 650 रुपए के आसपास होता है। दोस्तों, ऑनलाइन टिकट बुक करने पर आपको कुछ महंगा पड़ सकता है, लेकिन आप मनचाही सीट बुक कर सकते हैं। वह पीक सीजन की भीड़ भाड़ में जा रहे हैं तो मेरी राय में आप ऑनलाइन टिकट ही बुक करा लें। और इस वर्ष तो कोरोना की भी समस्या नहीं है, तो यात्रियों की संख्या भी ज्यादा होने वाली है। दोस्तों, यही बसें आपको आगे चलकर ऋषिकेश से मिलती हैं। इसके अलावा आपको ऋषिकेश बस स्टैंड से भी उत्तराखंड परिवहन की भी बस मिल जाएगी, जो करीबन सुबह 5 से 6 के बीच में बद्रीनाथ के लिए जाती है govindghat होते हुए, क्योंकि आपको जैसा बताया govindghat बद्रीनाथ से मात्र 25 किलोमीटर पहले है। दोस्तों, आपको बता दें इसी स्थान से आपको केदारनाथ व अन्य धामों के लिए भी सीधी बसें मिलती हैं और केदारनाथ धाम का वीडियो हम पहले बना के डाल चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा होगा तो जाकर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं टैक्सी की। तो हम आपको बता दें आपको शेयरिंग टैक्सी haridwar से govindghat तक या ऋषिकेश से govindghat तक आपको 800 रुपये प्रति व्यक्ति के किराए में मिल जाएगी। और यहाँ ज़्यादातर शेयरिंग टैक्सी में आपको टाटा सुमो मिलेंगी। आप प्राइवेट टैक्सी बुक कर भी फुल बुक मतलब करके govindghat तक जा सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप यदि फूलों की घाटी के सफर पे निकल रहे हैं तो आप कहां पर रुकेंगे। दोस्तों, आप यदि सुबह haridwar या ऋषिकेश से निकलते हैं तो देर शाम ही govindghat पहुंच पाएंगे, वह इससे आगे का सफर आप रात में नहीं कर सकते हैं। इसलिए आप चाहे तो govindghat से 20 किलोमीटर पहले joshimath में भी रुक सकते हैं, जहां पर आपको कई सारे होटल मिल जाएंगे। और फिर अर्ली मॉर्निंग सुबह joshimath से निकलकर आप govindghat पहुंच सकते हैं और फिर उसके आगे का आप सफर कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा आप govindghat में भी जाकर रुक सकते हैं, वहां पर आपको कुछ होटल या होम स्टे मिल जाएंगे। दोस्तों, अगर किराए की बात करें तो आपको बता दें इन दोनों ही जगह पर आप या होम स्टे या होटल लेते हैं तो इसके लिए आपको 800 से 1200 रुपए में रूम यहाँ पर मिल जाएगा।
दोस्तों, यदि आप बद्रीनाथ धाम के दर्शन के बाद Flowers valley जा रहे हैं तो आपको बता दें बद्रीनाथ धाम से भी आपको सुबह ही गोविंद घाट के लिए निकलना होगा। बद्रीनाथ धाम से सुबह आपको बस भी मिल जाएगी। यदि नहीं मिलती है और आप लेट हो जाते हैं तो आपको बद्रीनाथ धाम के टैक्सी स्टैंड से आपको पाँच सौ रुपये में टैक्सी गोविंद घाट तक के लिए मिल जाएगी। दोस्तों, आपको बता दें कि गोविंद घाट से जब आप पुलना के लिए जाते हैं तो आपको गोविंद घाट में अपनी डिटेल भी नोट करानी होती है। और आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दें कि दो बजे के बाद यहाँ से आगे जाने नहीं दिया जाता है, तो इसलिए समय का थोड़ा ध्यान रखें। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि गोविंद घाट से अपने आगे के सफर की। दोस्तों, गोविंद घाट से आपको जाना होगा पुलना, जो कि वहां से चार किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ के लिए आपको शेयरिंग टैक्सी मिल जाएगी, जिसका किराया लगभग पचास रुपए प्रति व्यक्ति लगता है। दोस्तों, इसके आगे शुरू होता है आपका ट्रैक। पुलना में ही आपको घोड़ा व पोर्टर स्टैंड मिल जाएगा, जहां से आप घोड़ा ले सकते हैं, जिसके लिए आपको करीबन दो हजार रुपए प्रति घोड़े के हिसाब से खर्चा करना पड़ सकता है। दोस्तों, पुलना से ghangaria बेस कैंप तक का जो ट्रैक है वो करीबन ग्यारह किलोमीटर का है, जो कि प्राकृतिक रूप से बहुत ही सुंदर है। वह ट्रैक के दौरान आपको रास्ते में कई गांव मिलेंगे। और आपको बता दें, यदि आप श्री हेमकुंड साहिब की यात्रा करना चाहते हैं तो भी आपको ghangaria ही पहुंचना होता है। दोस्तों, लगभग सभी लोग ghangaria में दो दिनों तक ठहरकर दोनों ही जगहों Flowers valley और श्री हेमकुंड साहिब की यात्रा करते हैं। दोस्तों, बस थोड़ा इंतजार करें, श्री हेमकुंड साहिब की यात्रा का डिटेल्ड वीडियो मेरे इस वीडियो के बाद आने वाला है। चलिए दोस्तों, अगर आप चलिए दोस्तों अब बात करते हैं आगे के सफर की। अगर पुलना से ghangaria तक के ट्रैक की बात करें तो ये इजी टू मॉडरेट लेवल का है, थोड़ा सा टफ भी कह सकते हैं। इस ट्रैक को करने में आपको करीब पांच से छह घंटे का समय लग सकता है। दोस्तों, यह ट्रैक बिल्कुल घने जंगलों से होता हुआ कई गांवों व नदियों को पार करते हुए ghangaria पहुंचता है। रास्ते में आपको चाय नाश्ते की दुकानें पूरे ट्रैक पर मिल जाएंगी, लेकिन आप किसी तरह रात होने से पहले ghangaria पहुंचने की कोशिश करें, क्योंकि दोस्तों इस ट्रैक पर रात्रि में भालुओं का खतरा रहता है, इसलिए ट्रैकिंग दौरान अंधेरा हो जाए तो आप ग्रुप में चलें। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि यदि आप हेलीकॉप्टर से यात्रा करना चाहते हैं। दोस्तों, अभी हम अभी तक गवर्नमेंट ने हेलीकॉप्टर से यात्रा के बारे में कुछ क्लियर नहीं किया है, लेकिन हम आपको बता दें कि जो पहले यात्राएं होती थी उसमें आपको गोविंद घाट से ghangaria तक हेलीकॉप्टर सेवा उपलब्ध थी, और जब हम इक्कीस में गए थे तो कोविड की वजह से ये सेवा नहीं चल रही थी। अगर आने वाले समय में आगे चालू होती है तो आपको गोविंद घाट से ghangaria तक के लिए हेलीकॉप्टर की सेवा मिलेगी, और जिसके लिए अभी तक करीबन लगभग आपको तीन हजार रुपये खर्च करने पड़ते थे एक ओर से।
तो अगर आपको चालू हो जाती है तो आप हेलीकॉप्टर सेवा से भी आ सकते हैं। और दोस्तों जो हेलीपैड बना हुआ है ghangaria में, वो करीबन वहाँ से जो ghangaria main actual base camp है जहाँ पर होटल वगैरह मिलेंगे, वो करीबन वहाँ से 700 से 800 मीटर की दूरी पर है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं, यदि आप ghangaria बेस कैंप पहुंच गए हैं तो वहाँ आप कहाँ रुकेंगे। तो दोस्तों आपको बता दें वहाँ पर आपको कई सारे होटल, अ, मिल जाएंगे और होटल भी वहाँ होम स्टे टाइप भी हैं कुछ, वो भी आपको मिल जाएंगे। और आपको लगभग यहाँ 1000 से 2000 रुपये में ठीक ठाक रूम बजट वाला मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि आप यहाँ फ्री में भी रुक सकते हैं। दोस्तों ghangaria में एक गुरुद्वारा है जहां पर रूम मिलते हैं, जिसके लिए कोई भी चार्ज गुरुद्वारा द्वारा नहीं लिया जाता है और गुरुद्वारे में आपको लंगर की भी व्यवस्था मिलती है। दोस्तों ghangaria में होटल आपको पीक सीजन में कुछ महंगे मिलेंगे। यदि आप आखिर में सितंबर या अक्टूबर में आते हैं तो यहाँ होटल आपको आधे से भी कम दामों में मिल जाएंगे और तब भीड़ भी कम हो जाती है। हमने दोस्तों 2021 में यहाँ पर यात्रा की थी और हम Flowers valley और श्री हेमकुंड साहिब दोनों जगह गए थे, जिसमें हम 5 लोग थे। और आपको बता दें यहाँ 5 लोगों का लिए हमने एक रूम लिया था, काफ़ी अच्छा रूम था दोस्तों, जो कि काफ़ी बढ़िया रूम था और हमें मात्र 900 रुपये में वो रूम मिल गया था। और आपको बता दें उस होटल में रेस्टोरेंट की भी व्यवस्था थी, तो हमें कहीं खाने के लिए बाहर जाना नहीं पड़ता था। लेकिन जैसा आपको बताया है, वैली में फूलों को अगर पूरे सबाब में देखना हो तो आप लास्ट जुलाई से अगस्त व सितंबर के बीच में आ सकते हैं। दोस्तों अब आते हैं इस यात्रा के सबसे रोमांचक व खूबसूरत पार्ट पर। दोस्तों रात में ghangaria में होटल लेकर आराम वगैरह करने के बाद मेरी राय में आपको अगले दिन सुबह जल्दी उठकर किसी भी हालत में 6 बजे तक Flowers valley के ट्रैक के लिए निकल जाना चाहिए, क्योंकि Flowers valley के अंदर आप रुक नहीं सकते हैं। आपको किसी भी हालत में शाम 5 बजे तक वापस आना होता है। और सबसे जरूरी बात आपको बता दें कि Flowers valley में एंट्री के लिए आपको 150 रुपए का टिकट लेना पड़ेगा और यदि आप भारत के अलावा मतलब किसी अन्य देश के नागरिक हैं तो आपको 600 रुपए का टिकट लेना होता है। आपको बता दें ghangaria से Flowers valley का जो ट्रैक है
जो तीन किलोमीटर का है और।
आप वैली में करीबन 3 से 4 किलोमीटर अंदर तक जा सकते हैं। और दोस्तों आप अपने होटल से ही पराठा वगैरह रास्ते के लिए पैक करा कर ले जाएं, क्योंकि वैली के अंदर आपको कोई भी शॉप नहीं मिलेगी। और हाँ, जो भी सामान ले जा रहे हैं उन्हें वापस जरूर लाएं, कोई भी सिंगल रैपर वैली में ना फेंकें, क्योंकि दोस्तों ये वैली हमारी है और हमें इसका ख्याल रखना चाहिए। दोस्तों ट्रैक बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, बिल्कुल अनटच सा है, बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और ऊपर से इसके अद्भुत फूल। आपका बिल्कुल समझ लीजिए आप बिल्कुल अपने आप को एक अलग ही दुनिया में पाएंगे। दोस्तों आप जैसे ही टिकट लेकर वैली के लिए आगे बढ़ते हैं आपको लक्ष्मण गंगा बहती हुई दिख जाएगी, जो कि अपने आप में बहुत ही अद्भुत नज़ारा होता है।
यहाँ से पुल पार करने के बाद आपको करीब अच्छा खासा ट्रैक करना पड़ता है, जो काफी टफ भी है, लेकिन फूलों की चाहत हमें आगे बढ़ने में मदद करती है। यकीन मानिए Flowers valley के नज़ारे बिल्कुल ही अद्भुत व रोमांचक होते हैं। हमने तो 2021 में वैली को अच्छे से एक्सप्लोर किया था। यहाँ पहाड़ों पर से बहते झरनों को पार करने के लिए लकड़ी व टिन से बने कई पुल मिलेंगे आपको, जिनको पार करते वक्त आपको रोमांच व डर दोनों का एहसास होगा। दोस्तों, इसीलिए कहा था कि आप सुबह जल्दी ghangaria से निकलें, जिससे कि आप अच्छे से वैली को एक्सप्लोर कर पाए। दोस्तों, इस घाटी का पता सबसे पहले ब्रिटिश पर्वतारोही फ्रैंक एस स्मिथ और उनके साथी आर एल होल्ड्सवर्थ ने लगाया था, जो कि 1931 में अपने कॉमेट पर्वत के अभियान से लौट रहे थे और रास्ता भटक कर यहाँ पहुंच गए थे गलती से। इसकी बेइंतहा खूबसूरती से प्रभावित होकर उन्होंने दोस्तों 1937 में इस घाटी में फिर से वापस आए और 1938 में Valley Of Flowers नाम से एक किताब प्रकाशित करी। दोस्तों, बर्फ की पहाड़ियों से घिरा हुआ और फूलों की करीबन 500 से अधिक प्रजातियों से सजा हुआ ये क्षेत्र बागवानी विशेषज्ञों या फूल प्रेमियों के लिए एक बहुत ही विश्व प्रसिद्ध स्थल बन गया है। दोस्तों, इससे जुड़ी एक और कहानी है, आपको वो भी यहाँ शॉर्ट में बता देते हैं कि उन्नीस सौ उनतालीस में रॉयल बॉटनिकल गार्डन के यू द्वारा नियुक्त एक वनस्पति वैज्ञानिक जॉन मार्गरेट लीज को इस घाटी में फूलों का अध्ययन के लिए यहाँ भेजा गया था, लेकिन रास्ते में कुछ चट्टानी ढलानों से फूल इकट्ठा करते समय वो फिसल गई और उनकी यहाँ पर मृत्यु हो गई थी। बाद में उनकी बहन ने उस घाटी का दौरा किया और वहां पर एक स्मारक बनवाया। दोस्तों, ये स्मारक आज भी मौजूद है, जिसको देखने के लिए आपको वैली में करीबन थोड़ा अंदर ट्रैक करके जाना होता है, जो, जो कि करीबन 3 किलोमीटर है। दोस्तों, इस घाटी की खास बात यह है कि फूलों की घाटी हर 2 सप्ताह में अपना रंग बदल देती है। कभी लाल तो कभी पीले फूलों के खिलने से घाटी प्राकृतिक रंग बदलकर पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती है। दोस्तों, इसको अच्छे से एक्सप्लोर करने के बाद आप घाटी में 2 बजे जहां पर भी हों आपको वापस ghangaria के लिए निकल लेना चाहिए। ऐसा टिकट लेते वक्त रेंजर्स द्वारा या जो आपको टिकट दे रहा है वो भी आपको गाइड के तौर पे थोड़ा सा बताता है कि आप रास्ते में 2 बजे जहां भी पहुंचे हों वहां से वापस रिटर्न हो लें, क्योंकि आपको हर हालत में शाम को 5 बजे तक वापस लौटना होता है। और दोस्तों, सबसे जरूरी बात, आप जो भी साथ सामान ले जा रहे हो वो वहां पर वापस लेकर जरूर आएं। वहां बिल्कुल भी कूड़ा करकट ना फैलाएं, जिससे ये हमारी प्राकृतिक धरोहर हमारी आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए ऐसे ही फूलों से सजी रहे।
इसका फोर के देखना कैसा होता है।
चलिए दोस्तों, इसी के साथ मेरा ये वीडियो समाप्त होता है। और यदि यात्रा के संबंध में अन्य कोई जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट कर या मेरे Instagram account at the rate I am travel foods पर भी जाकर मैसेज कर जानकारी ले सकते हैं।
तुम्हारे लैपटॉप लैपटॉप से तो एडिट भी हो जाएगा।
दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी महत्वपूर्ण लगी हो और आपको इससे अपनी ट्रिप प्लान करने में थोड़ी भी मदद मिले तो आप मेरे चैनल travel foots को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबा दें, जिससे आगे भी मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।
मेरे से नहीं खुलेगा। या तो फ़ोन में ही एडिट कर लें।
इसी के साथ दोस्तों वीडियो आने इसी के साथ दोस्तों अगला वीडियो आने तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।